नमस्कार दोस्तों, सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन द्वारा एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई हैं। recruitment वेबसाइट पे आ चुका है। STAFF NURSE की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। कुल मिला के जो वैकेंसी यहाँ पे जो इंक्लूड की गई हैं 213 पद यहाँ पे रहेंगे। इसमें दोस्तों बीएससी नर्सिंग या फिर GNM वाले सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। चाहे आप लोग यहाँ पे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से बीएससी नर्सिंग हो या फिर GNM का डिप्लोमा हो, और यदि आपके पास यहाँ पे प्राइवेट कॉलेज से बीएससी नर्सिंग की डिग्री है या फिर GNM का डिप्लोमा है, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें खासियत ये है कि मेल कैंडिडेट्स भी APPLY कर पाएंगे और फीमेल कैंडिडेट्स भी यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना है। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई हैं, आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है स्वशासी श्याम शाह चिकित्सा महाविद्यालय रीवा मध्य प्रदेश। तो कहने वाली बात है, रीवा का जो सरकारी मेडिकल कॉलेज है, इनके द्वारा STAFF NURSE की पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है। पूरी जानकारी इस वीडियो में पे कवर करेंगे। लाइक कर दें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, पूछ सकते हैं। और दोस्तों मध्य प्रदेश STAFF NURSE की हर एक वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन आगे भी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें और मध्य प्रदेश STAFF NURSE की हर एक वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी वैकेंसी टेबल की ओर। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है STAFF NURSE की ये पोस्ट है। कुल मिला के 213 पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं और इसमें सभी कैटेगरीज के यहाँ पे कैंडिडेट्स APPLY कर सकते हैं। Unreserved, OBC, schedule tribe, schedule caste और ईडब्ल्यूएस। तो मेल के लिए अलग से वैकेंसीज़ हैं और फीमेल्स के लिए अलग यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है। मेल के लिए 132 पद हैं और महिला जो उम्मीदवार हैं 60 पद आपके लिए यहाँ पे आरक्षित यहाँ पे किए गए हैं। इसमें दोस्तों एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स यहाँ पे APPLY कर पाएंगे। तो मेल और फीमेल जो एक्स सर्विसमैन हैं तो आप लोग यहाँ पे APPLY करें। कुल मिला के 213 पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं। इसमें पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स भी यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे क्या क्या चाहिए। तो STAFF NURSE की पोस्ट के लिए कम से कम जो आपकी जो आयु है 18 वर्ष हो और क्वालिफिकेशन के तौर पे 12वीं कक्षा आप लोग यहाँ पे पास हो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट में। और अगर आपके पास यहाँ पे बीएससी नर्सिंग की डिग्री है या फिर आपके पास GNM का डिप्लोमा है, आप लोग यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। और तीसरे नंबर पे आपको मध्य प्रदेश राज्य का नर्सिंग काउंसिल का आपको रजिस्ट्रेशन भी चाहिए।
अब दोस्तों देखिए, एज क्राइटेरिया भी आपको यहाँ पे बताया जा रहा है। एक जनवरी 2021 तक जो है आपकी 18 वर्ष आपके यहाँ पे आयु हो जानी चाहिए। 18 वर्ष से कम आपके यहाँ पे आयु ना हो। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, अनरिजर्व वाले जो कैंडिडेट्स हैं 40 वर्ष उम्र है, 18 से 40 वर्ष। और schedule caste, schedule tribe, OBC, शासकीय निगम, मंडल, स्वशासी संस्था के कर्मचारी, नगर सैनिक, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स और महिला किसी भी कैटेगरी के हों तो आपको 18 वर्ष से 45 वर्ष तक ये उम्र आपकी यहाँ पे रखी गई है। आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन APPLY कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए बात कर लेते हैं कब से कब आपको यहाँ पे APPLY करना है और APPLY करने का माध्यम यहाँ पे क्या रहेगा। तो सबसे पहले डेट आप सभी लोग यहाँ पे देख लें, 22 अप्रैल से आवेदन जो है प्रारंभ यहाँ पे हो चुके हैं। आप लोग यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। और दोस्तों इसकी जो लास्ट डेट है 16 मई 2021 यहाँ पे रहने वाली है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन गलत पहुँच गई है तो सुधार आप लोग यहाँ पे करा सकते हैं। तो 15 मई से 17 मई के बीच आप लोग ऑनलाइन करेक्शन करा सकते हैं। फिर दोस्तों आप लोगों का एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के लिए एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी होगा। तो 28 मई को आपका यहाँ पे एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। और इसके बाद दोस्तों परीक्षा आपके यहाँ पे ली जाएगी 11 जून 2021 शुक्रवार के दिन। और दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे डेट आपको यहाँ पे बता दी गई है और आप लोगों को परीक्षा का जो परिणाम है 3 जुलाई 2021 इस डेट तक जो है ये recruitment यहाँ पे पूरा कंप्लीट कर लिया जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं APPLY किस तरीके से करना है। तो APPLY करने के लिए आप सभी लोगों को M P ऑनलाइन का ये जो पोर्टल है इसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पे नीचे की तरफ दे देता हूँ। APPLY आपको यहाँ पे किस तरीके से आपको यहाँ पे करना होगा, तो नीचे आपको ये वेबसाइट दे दी गई है W W W dot M P online dot G O V dot in. इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसमें दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे इसमें प्रोवाइड करानी होगी। जब कभी भी आप लोग अपना ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको दर्ज करानी है। और आपको जैसा कि मैंने बताया इसकी जो लास्ट डेट है 16 मई 2021 यहाँ पे रहेगी। इस डेट तक आपका यहाँ पे आवेदन भर जाना चाहिए। और आवेदन करने के लिए फ़ीस का पेमेंट भी आपको यहाँ पे करना होगा। और देख सकते हैं यहाँ पे नौ सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट आप लोग यहाँ पे करेंगे समस्त अभ्यर्थियों के लिए। तो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे हैं आप सभी लोग को नाइन हंड्रेड रुपीज़ का फ़ीस का पेमेंट आपको यहाँ पे करना है। जीएसटी सहित ये चार्ज आपका रहेगा और पोर्टल चार्ज भी आपका यहाँ पे लिया जाएगा। तो ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे दी।
दोस्तों, सैलरी पैकेज भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, पाँच हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये, इसके अतिरिक्त अट्ठाईस सौ रुपये का ग्रेड पे भी आपको यहाँ पे मिलेगा। तो करीब करीब जो है अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये वेतन न्यूनतम कम से कम आपको इतना वेतन मिलने वाला है और सेवन सी पी सी वेतनमान आपको ये पे मैट्रिक्स लेवल वेतन दिया जाएगा। तो दोस्तों, जल्दी से जल्दी आप लोग यहाँ पे आवेदन करें और मेरा ऐसा मानना है कि आपको यहाँ पे आवेदन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इसमें सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे APPLY कर पाएंगे, चाहे आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज से या फिर आप लोग प्राइवेट कॉलेज से BSc नर्सिंग है या फिर GNM का डिप्लोमा है। और अच्छी बात दोस्तों यहाँ पे ये भी है कि मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। जितनी भी वैकेंसीज अभी यहाँ पे निकाली जा रही थी सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए थी, इस बार मेल कैंडिडेट्स के लिए भी मौका यहाँ पे दिया गया है। तो आप लोग जो है आवेदन आप लोग यहाँ पे ज़रूर करें। और दोस्तों, इसमें एक और फ़ायदा आप सभी लोग को यहाँ पे दिया जा रहा है, जो कैंडिडेट्स यहाँ पे प्राइवेट कॉलेज से हैं वो भी यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है, इससे पहले जो वैकेंसीज अभी हाल ही में यहाँ पे निकाली गई, सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज वाले कैंडिडेट्स को ही बोला गया कि वो यहाँ पे आवेदन करें, लेकिन इस वैकेंसी में यहाँ पे ऐसा नहीं है, मेल कैंडिडेट्स यहाँ पे APPLY कर पाएंगे। और इसके साथ साथ चाहे आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज से हो, चाहे आप लोग यहाँ पे प्राइवेट कॉलेज से पास आउट हो, आप लोग यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। और अच्छी बात ये भी है दोस्तों कि मेरिट के आधार पे आपको यहाँ पे सिलेक्शन नहीं मिलेगा। आप लोग का जो भी एग्ज़ाम है, जिस किसी भी आपकी यहाँ पे परफॉर्मेंस है, उसी के आधार पे आप लोगों का यहाँ पे एग्ज़ाम होगा और एग्ज़ाम के हिसाब से आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो दोस्तों, पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की है। मध्य प्रदेश STAFF NURSE की ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है श्याम शाह चिकित्सा महाविद्यालय जो है SSMC REWA में। तो आप लोग यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। लाइक कर दें इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग यहाँ पे पूछ सकते हैं। और मध्य प्रदेश STAFF NURSE की आगे की वैकेंसीज़ की जानकारी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें और मध्य प्रदेश STAFF NURSE की आगे की वैकेंसीज़ की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.